गुड इवनिंग छात्रों, वेरी वेरी गुड इवनिंग। शाम के छह बज चुके हैं और आपकी कक्षा नौ की मैथ शुरू हो चुकी है। बच्चों, आपको बता दें कि Class 9th का मैथ का आपका एक नया बैच चल रहा है, जिसमें हम आपका हीरोन का सूत्र यानी चैप्टर नंबर ट्वेल्व शुरू किए हैं। इसके पहले के दस चैप्टर पढ़ा दिया गया है सब। आपको देखो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, देख लीजिएगा। कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, ऊपर पिन की गई होगी, आप उन्हें देख लीजिएगा। ठीक है, चैप्टर नंबर इलेवन जो है गोला प्रकार पटरी वाला छोड़ा गया, उसको लास्ट में करवा दिया जाएगा। ठीक है, कोई भी सवाल है, कुछ भी कहना है तो कमेंट करके बताइए। बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जैसे कि सुजीत विक्टर जी जुड़ चुके हैं, शिव कुमार जी जुड़ चुके हैं, शिवम विश्वकर्मा जुड़ चुके हैं, कबीर स्टडी क्लब, पूनम सिंह, राहुल, विनीता यादव, शालिनी, मोहित, अनुपम। तो जो बच्चे हमारे साथ रोज जुड़ते हैं उनमें से प्रथम दस बच्चों का नाम हम जरूर लेते हैं, इसलिए आप शाम को छह बजे रोज हमारे साथ जुड़िए। Pvrstudy इलाहाबाद चैनल पर शाम छह बजे और PVRstudy 3.0 चैनल पर सुबह आठ बजे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आपके सामने क्या कहता है, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि फ्लाईओवर की त्रिभुजाकार दीवार की विज्ञापनों के लिए प्रयोग किया गया है। किसी फ्लाईओवर को, फ्लाईओवर मतलब पुल, ब्रिज, जैसे आपको दिख रहा है स्क्रीन में ना, आपने देखा ना, रेलवे का पटरी बनी रहती है, ऊपर से पुल बन जाता है, वाहन ऊपर से जाते हैं, तो उसको फ्लाईओवर बोलते हैं। ठीक है, कह रहा किसी फ्लाईओवर की दीवार, त्रिभुजाकार दीवार को विज्ञापन के लिए प्रयोग किया जाता है। दीवार की भुजाओं की लंबाइयां 122 मीटर, 22 मीटर और 120 मीटर है, जैसे कि आपको इस आकृति में दिखाया गया है। आपको सामने फिगर दिख रहा है ना, देख लीजिए, जहां पे कार उतर रही है वहां पे देखो लिखा है ना 122 एम, 120 एम, 22 एम, दिख रहा है ना आकृति में, दिख रहा है ना? ठीक है, कह रहा है कि इस विज्ञापन से प्रतिवर्ष पांच हजार रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की प्राप्ति होती है, यानी हर साल पांच हजार रुपए मिलते हैं इस विज्ञापन से। किसको? सरकार को, जिसने लगवाया है। लेकिन पांच हजार रुपए प्रति मीटर स्क्वायर से मिलते हैं और इसकी साइज बहुत सारी है, हाँ, जो भी आपको दिख ही रहा है। तो कह रहा है एक कंपनी ने एक दीवार को विज्ञापन देने के लिए, एक कंपनी ने एक दीवार को विज्ञापन देने के लिए तीन महीने के लिए किराए पर लिया, तो उसे कितना किराया दिया? क्या समझ में आया? इस विज्ञापन से प्रतिवर्ष पांच हजार रुपए पर मीटर स्क्वायर प्राप्ति होती है। एक कंपनी ने एक दीवार को, मतलब इस दीवार को विज्ञापन के लिए ले लिया, मतलब जितना ये दिया गया है, तो कितना किराया देना पड़ेगा तीन महीने के लिए, बताइए। देखो भाई सिंपल सा है, सबसे पहले आपको इसका एरिया पता होना चाहिए। अगर आप इसका एरिया निकाल लोगे तो आपको सब पता चल जाएगा। लिखो, कुल किराया के लिए हम आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। अब मैं आपको रियल फिगर दिखा रहा हूँ, ये इसी तरह का कुछ बना है ना। देखो बाबू इसमें दिया गया आपका, ये 22 है, इधर दिख रहा है आपको, ये 22 है 22 मीटर, ये 122 मीटर, ये 122 मीटर, ये इतना क्या है दिया गया है, ठीक है। इसका एरिया फाइंड कर लोगे, नीचे लिख लो टोटल रेंट के लिए हम इसका आकृति का एरिया फाइंड करेंगे। अब इसमें एफ निकालेंगे सबसे पहले, सेमी पेरीमीटर। सेमी पेरीमीटर क्या होगा आपको पता है, इसका formula A plus B plus C upon two होता है। तीनों भुजाओं को जोड़ दो, 122, 120 प्लस 22 अपान कितना हो जाएगा 2, यही होता है ना। सबको जोड़ो, दो सौ चौंसठ बटा दो आएगा ना, two sixty four upon two यही आएगा। इनको काटोगे तो 132 आएगा, यानी यस का मान 130 आ गया। क्या आ गया 130। लिखो, अतः आकृति का क्षेत्रफल बराबर, अतः आकृति का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा बच्चा, फार्मूला लगा दो नॉर्मल वाला सिंपल वाला, under root S, S minus A, S minus B, S minus C. A B C सभी जो साइड के मान दिए गए आपको इसमें पुट कर देने हैं। तो 132 यस का मान आया, 132 माइनस 122, 120 माइनस ए, गड़बड़ नहीं, यस का मान 132 है तो पहले 132 रखोगे, माइनस 120 दूसरी भुजा, फिर 132 माइनस 22, भाई ये देखो है ना सी का मान। ये आपको क्या करने हैं, हल करने हैं। तो आसान है, कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। 132 ऐसे लिख लोगे, इसमें से 122 घटेगा तो 132 है तो 10 आएगा ना। इसमें से देखो 120, ये 12 आएगा, इसमें से 22 घटाओगे तो भैया दो घट गया तो 30 बचा, 20 और घट गया 110 बचा। ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। अब इनका क्या करना था, वर्गमूल निकालना था, ये आप सबको पता है। हम एक काम कर सकते हैं, 132 को लिख सकते हैं ग्यारह गुणे बारह, बोलो लिख सकते हैं ना। और चूंकि ये 12 पहले से था इसलिए इस 12 को हम यहाँ इकट्ठा कर ले रहे हैं। चलो ठीक है, अब ये हमने क्या किया, 132 को तोड़ दिया, ये मैंने 12 को यहाँ इकट्ठा इसके पास में लाके लिख लिया, ये 12 जो था इसका था एक, और एक ये वाला था, इस 10 को मैंने यहाँ लिख लिया। अब इस 110 को भी हम तोड़ सकते हैं, कैसे, ग्यारह गुणे दस के रूप में।
समझ रहे हो? तो ग्यारह गुणे दस लिखो, चाहे इसको दस गुणा ग्यारह लिख दो, ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप समझो यहाँ पे कुछ हो रहा है, वो क्या? देखो बारह बारह का एक जोड़ा बन गया, दस दस का भी एक जोड़ा बन गया, ग्यारह का भी एक जोड़ा बन रहा है, भले दूर दूर है, तो इसका वर्गमूल निकल गया, यानी ग्यारह, ये आपका हो जाएगा दस गुणे ग्यारह गुणे बारह। सबका गुणा कर लीजिए, चूंकि सभी के क्या है, एक एक जोड़े बन गए हैं। गुणा करके देखो, ग्यारह बारह का गुणा एक सौ बत्तीस आएगा, दस में गुणा कर दोगे तो एक सौ बत्तीस के बाद ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर। तो छात्रों अभी आपने देखा क्या निकला, ये एरिया निकल गया, ठीक है। अब इस एरिया पर क्या करना है, हमें खर्चा निकालना है, समझ में आया ना? जो अभी आया तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर क्या था, एरिया था। अब यहाँ पे देखो, चूंकि वन मीटर स्क्वायर पे खर्चा कितना है बेटा बाबू भैया, देखो यहाँ पे लिख लो, चूंकि वन मीटर स्क्वायर इक्वल जो खर्चा है वो पांच हजार रुपया है, यानी पांच हजार रुपया क्या मिलता है, किराया लगता है कुल मिला के, ठीक है। तो इसलिए तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर पर खर्चा, समझ रहे हो ना, ये एरिया आया था ना, इसको क्या करेंगे, जो है टोटल यानी पांच हजार वन मीटर स्क्वायर से उसके मल्टीपल करेंगे, यानी तेरह सौ बीस गुणा ये पांच हजार, ये एक साल का हो जाएगा। लेकिन आपको एक चीज करना है इसमें, सॉरी एक साल का नहीं हो जाएगा, ये तो रेट है, तीन महीने का निकालना था ना, तो तीन महीने का क्या होता है, अगर बारह महीने का निकालना होता तो आप सीधा सीधा बारह करते, तीन महीने का निकालना है तो आप तीन बटा बारह से गुणा करोगे, इसमें समय का भी तो गुणा होगा, तीन बटा बारह। अब इनको आप हल करोगे, हल करना सबको पता है ना, हाँ कर लो, तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, इनको चार से काट के देखो कितना आएगा, कट जाएगा ना भाई साहब कि नहीं आ जाएगा ना। देखो मैं बताता हूँ, ये फोर वन जा फोर, ये फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व जीरो, यानी तीन सौ तीस और ये गुणा पाँच हजार, फाइनल में आप इनका गुणा कर लीजिए, मल्टीपल करके देखो कितना आएगा, एक लाख पैंसठ हजार। क्यों, एक छः पाँच, देखो सीधा सीधा तीन जीरो ये एक है, चार ही जीरो हो जाएगा, चार जीरो हो गया, पांच का गुणा कर लो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच हासिल एक, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, ये रुपया, यानी तीन महीना के लिए एक लाख पैंसठ हजार, एक लाख पैंसठ हजार नहीं और ज्यादा है, गिन के देखो, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, सोलह लाख पचास हजार, सोलह लाख पचास हजार रुपये खर्चा आएगा। समझ में आया? कोई डाउट है तो बता दीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड।